आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग हर महीने की शुक्ल पक्ष के अंतिम दिन को Purnima मनाते हैं। Purnima को सामान्यतः कोई ना कोई पर्व या व्रत अवश्य ही मनाया जाता है। Purnima के दिन सूर्य और चंद्र की गति और कला की गणना करके वर्ष का निर्धारण किया जाता है। और ये रात तो और भी खास होने वाली है क्योंकि ये कार्तिक माह की Purnima है, जिसे देव दिवाली बोला जाता है। मानते हैं कि इस दिन देवता दिवाली मनाते हैं, तो बहुत खास दिन है। इस दिन पर क्या ऐसे उपाय कर सकते हैं आप लोग जिससे आप लोगों को महापुण्य की प्राप्ति हो सके। कार्तिक का महीना सभी महीनों में सबसे ज़्यादा शुद्ध माना जाता है, सबसे ज़्यादा पवित्र महीना माना जाता है। ये भी मानते हैं कि भगवान कृष्ण को कार्तिक का महीना बहुत पसंद था। कार्तिक के महीने को मोक्ष का द्वार भी बोला जाता है। कार्तिक के महीने में जो भी पूजा पाठ आप करते हैं, जो भी दान पुण्य आप करते हैं, उसका कई गुना ज़्यादा फल आपको मिलता है। गंगा स्नान के लिए जाते हैं और इसके साथ साथ जो भी कार्य आप अपने घर पर करते हैं उसका पुण्य जो है वो महापुण्य में बदल जाता है। तो कार्तिक का महीना बहुत ही शुभ महीना है। ऐसे में kartik Purnima पर आप क्या करें? kartik Purnima पर आप लोगों के लिए विशेष तौर पर अवसर है कि आप अपने जीवन से सारी दिक्कतें, सारी नेगेटिविटी निकाल सकते हैं। देखिए, इस माह में माना जाता है कि भगवान की कृपा जो है वो सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि देव दिवाली भी है और इसके साथ साथ विष्णु भगवान भी जाग चुके हैं, देवता दिवाली मना रहे हैं। तो आप भी अपने जीवन में दिवाली के तरीके से रोशनी कर सकते हैं। आप लोग भी अपने जीवन में दियों से रोशनी कर सकते हैं ताकि आपके जीवन से भी सारे तरह के दुख दूर हो जाएं। तो कार्तिक का महीना काफ़ी शुभ है। अब ये जाने वाला है तो जाते जाते आप कुछ ऐसा काम कर लें जिससे आपके जीवन में भी खुशियां आ जाएं, आपके जीवन में रोज़ाना दिवाली हो। चलिए बात करते हैं पहले उपाय की। kartik Purnima के दिन अगर आप हल्दी लेते हैं, हल्दी ले लें और थोड़ा सा पानी ले लें। अपने मुख्य दरवाजे पर आप हल्दी और पानी से दोनों तरफ यानी कि दाईं ओर और बाईं ओर आप इस हल्दी मिले हुए जल को थोड़ा सा वहाँ पर डाल दें। और इसके बाद आपने क्या करना है कि उस हल्दी मिले हुए जल से आपने ओम के को निर्मित करना है, ओम बनाना है। वहाँ पर अगर आप ऐसा करते हैं तो माँ लक्ष्मी जो है वो बहुत प्रसन्न होती हैं। आप इसके बाद क्या करें, इसके बाद आपने ताज़े आम के पत्ते लेने हैं और उसके बाद अपने घर पर उसका तोरण लगाना है। Purnima के दिन लगा हुआ तोरण जो है वो बहुत शुभ माना जाता है। ऐसा मानते हैं कि जैसे माँ लक्ष्मी के स्वागत के लिए हम तैयारियां कर रहे हों और ये तैयारियां जो है वो माँ लक्ष्मी तक जाती हैं, माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आप लोगों को शुभता मिलती है। सारी तरह की नेगेटिव एनर्जीज निकल जाती हैं और इसके साथ साथ पॉजिटिव एनर्जीज का प्रवाह होता है। इस उपाय को करने के बाद आपने सुबह दस बजे क्या करना है, Purnima के दिन पीपल के वृक्ष के पास चले जाएं। आप अपना जो भी काम करते हैं, नहा धोकर अपने रूटीन से निर्वृत हो जाएं। उसके बाद आप पीपल के पेड़ के पास चले जाएं। दस बजे का समय आप अप्रॉक्सीमेट कर सकते हैं। ऐसा ऐसे में आप लोग ये जान लें कि इस समय पर माँ लक्ष्मी जो हैं वो पीपल पर निवास करती हैं। Purnima के दिन माँ लक्ष्मी का निवास पीपल पर माना जाता है, इसलिए सुबह सवेरे आप अपने कामों से निवृत्त होकर पीपल के पेड़ पर कुछ मीठा मीठा जल भी अर्पित कर सकते हैं। इसके साथ साथ धूप, दीप, अगरबत्ती जलाकर माँ लक्ष्मी का पूजन करें और माँ लक्ष्मी को अपने घर चलने के लिए आमंत्रित करें। इस प्रकार करने से माना जाता है कि माँ लक्ष्मी आपके साथ आपके घर तक आ जाती हैं और आपके घर में सदा निवास करती हैं। ऐसा करने से भी आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। माँ लक्ष्मी जो है वो आपके घर में ज़रूर निवास करेंगी। एक और उपाय के तौर पर आप ये भी कर सकते हैं, इससे भी माँ लक्ष्मी की अपार कृपा आपको प्राप्त होगी। आप kartik Purnima के दिन खीर बनाएं और इस खीर को आप मिश्री से बनाएं, आप चीनी ना डालें, इसमें मिश्री डालें और माँ लक्ष्मी को इसे अर्पित करें। देखिए, ऐसा करने से आप लोगों के लिए ये दिन खास हो जाएगा, क्योंकि ऐसा करने से लक्ष्मी माँ तो प्रसन्न होती ही हैं, इसके साथ साथ चंद्र भगवान भी प्रसन्न होते हैं। चंद्रमा का दिन है, पूर्णिमासी का दिन है और साथ में माँ लक्ष्मी का भी दिन है, तो दोनों ही तरह से आप लोगों के लिए अच्छा हो जाएगा। आप खीर का भोग लगाकर सारे सदस्यों में खीर बांटें और आरोग्य की प्राप्ति की प्रार्थना करें। ऐसा करने से आपके जीवन से रोगों की जो मुक्ति है वो मिलेगी। जैसे शरद Purnima पर हमने किया, बिल्कुल उसी तरह से kartik Purnima पर भी करें। ऐसा करने से भी आप लोगों को आरोग्य की प्राप्ति होगी। आखिरी जो उपाय मैं आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ, ये बहुत अच्छा उपाय है, हर किसी को करना चाहिए। ये ही सबसे अच्छा उपाय है। इसको जो लोग कर लेते हैं उन्हें पूरा साल जो है वो चंद्रमा की आभा, पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। आप लोगों के लिए ये ख़ास उपाय मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग इस बात के लिए प्रश्न करते हैं कि किस प्रकार से ध्यान किया जाता है, किस प्रकार से मेडिटेशन की जाती है, हमारा ध्यान नहीं लगता, हमें ध्यान में बहुत डिस्ट्रैक्शन होती है। तो उन लोगों के लिए ख़ास उपाय है जो ध्यान की प्रैक्टिस रोज़ करते हैं वो इस दिन को बिल्कुल भी मिस ना करें। kartik Purnima, शरद Purnima कुछ ऐसे ख़ास दिन हैं जब आप ध्यान की प्रैक्टिस अगर चंद्रमा की रोशनी में बैठकर करते हैं तो आपको स्टेबिलिटी मिलती है। आप लोगों को स्टेबिलिटी जब मिलती है, मन स्थिर होता है, उस समय पर आप लोगों को जो स्तर मिलता है ध्यान का, उसका कोई आ, हम मुकाबला नहीं कर सकते हैं। ये जो ध्यान की प्रकृति है, जो जो ध्यान की प्रवृत्ति है, इसको पाने के लिए हमें कुछ खास दिनों को चुनना होता है। ऐसे में आप लोगों को मन की शांति मिलती है, मन स्थिर होता है और ध्यान की कुछ ऐसी प्रतिक्रियाओं को करने का मौका मिलता है जो आपने पहले कभी नहीं किया हो। ऐसा करने से ध्यान बहुत पुष्ट होता है, ध्यान बहुत गहरा होता है। ऐसा करने से ध्यान की जो अवस्थाएं हमें मिलती हैं उसका कोई मुकाबला नहीं है। आप ट्राई करके देखें, आप लोगों को इतनी पॉजिटिव एनर्जी के बीच में ध्यान करने का मौका मिलेगा। आप लोगों को चंद्रमा की पूरी सकारात्मक ऊर्जा मिलेगी।
मन बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, स्ट्रेंथ मिलेगी। जो लोग रोज़ाना ध्यान की प्रैक्टिस नहीं भी करते हैं वो भी स्टार्ट कर सकते हैं, शुरू कर सकते हैं Purnima के दिन। kartik Purnima का विशेष अवसर है, सभी देवता जाग चुके हैं आप लोगों की प्रार्थना को सुनने के लिए और इसके साथ साथ मनन करने का भी बहुत अच्छा समय है। तो आप भी ज़रूर शुरू करें, इस दिन को अवॉइड ना करें। आप लोग kartik Purnima का दिन विशेष तौर पर एक सुनहरा अवसर है। इसके साथ साथ मैं उन लेडीज़ के लिए भी ये कहना चाहूँगी जो प्रेग्नेंट हैं, उनके लिए भी ये ख़ास दिन हो सकता है। आप लोग भी Purnima के दिन चंद्रमा की रोशनी के आगे थोड़ी देर ज़रूर बैठें। ऐसा करने से आप लोगों को भी एक एनर्जी मिलती है, सकारात्मक ऊर्जा मिलती है और साथ में गर्भस्थ शिशु जो है उसको भी एक एनर्जी मिलेगी। और ऐसा माना जाता है कि जब आप Purnima की रोशनी अपने शिशु पर डालेंगी तो वो बहुत ही तेजवान होगा, बहुत ही इंटेलिजेंट होगा, बहुत ही बुद्धिमान होगा और इसके साथ साथ आप लोगों को भी शक्ति मिलेगी। देखिए, हमेशा अलग-अलग वीडियोस में आपको मिलेगा कि ग्रहण के समय प्रेग्नेंट लेडीज़ को कहा जाता है कि आप बाहर ना जाएं, आप ये काम ना करें, आप इस प्रकार से ना करें, उस प्रकार से ना करें। बहुत सारी प्रिकॉशंस होती हैं, परंतु ये कोई नहीं बताता कि Purnima की रात आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, गर्भस्थ शिशु के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। इस समय पर चंद्रमा की रोशनी बहुत ज़्यादा आभा लिए हुए होती है और इसके साथ साथ देवों का प्रकाश जो है kartik Purnima के विशेष अवसर पर आपको मिलेगा। आप लोगों के लिए ये खास दिन है, इसे अवॉइड ना करें बिल्कुल भी। इस बात को आप ये ना सोचें कि आप लोगों के लिए इससे बेहतर दिन कोई हो सकता है। इसलिए चंद्रमा की रोशनी के नीचे ज़रूर बैठें, थोड़ी देर अपने शिशु के बारे में सोचें, ध्यान करें और इसके साथ साथ कोई अच्छा सा मंत्र जाप आप ज़रूर करें जो आप रोज़ाना करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो भगवान का नाम ज़रूर लें। तो इस प्रकार से आप भी kartik Purnima के दिन का लाभ उठा सकते हैं। आप लोग भी इस दिन मेडिटेशन करें, ध्यान करें और इसके साथ साथ जो यहाँ पर उपाय मैंने बताए हैं उनको भी ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ में प्रेग्नेंट लेडीज़ के साथ इसे शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इस बात को जान सकें और kartik Purnima के दिन इस उपाय को कर सकें ताकि जल्दी से जल्दी उनको भी अच्छी स्ट्रेंथ और शक्ति और इसके साथ साथ स्वास्थ्य की प्राप्ति हो सके। आप लोगों का वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।